मHello Traders Welcome to my Youtube Channel आज हम लोग Państwo करने वाले हैए एक इंट्राडी स्ट्रेड़िजी के ऊपर यह इंट्राडी स्ट्रेड़िजी इंडिकेटर बेस्ट होने वाली है ठीक है तो क्या इस्ट्रेड़िजी है कैसे हमको यूज करना है मैं पूरी वीडियो आप देखते रहे हैं मैं पूरी वीडियो में A to Z सारी चीज़े समझाने वाला हूँ ठीक है तो सबसे पहले हम चलते हैं यहां FX लिखा हुआ इस पर यहां हम इंडिकेटर सर्च करेंगे EMA Exponential Moving Average यह लिखा आ गया इस पर जब हम क्लिक करेंगे तो यह हमारा यहां पर आ जाएगा ठीक है तो मैंने यहां पर दो यह में लगा रखे 21 का एक 50 का कैसे यूज करना है आप वीडियो देखते रहे हैं मैं पूरा A to Z आपको समझाने वाला हूँ ठीक है तो 2 EMA हमको लगाने है 21 का 50 का प्लस एक Volume Indicator हमको लगाना है ठीक है यह Volume Indicator नीचे है चलो तो अब हम देख लेते हैं हमको trade लेना कैसे है ठीक है क्या चीज हमको इसमें देखनी है तब हम इसमें trade execute करेंगे चलो तो यह जो हम जो चार्ट लेने वाले हैं वो है UPL का 5 अले की लाइन दिख रही है यह है 21 EMA की यह देखो मैं क्लिक करके दिखा देता हूं 21 EMA की और यह जो blue वाले लाइन है 50 EMA की ठीक है तो देखो जब भी यह जो orange line है यह orange line जब blue line को नीचे की तरफ काटेगे तो हम sell opportunity डूनेंगे और जब यह orange line blue line को उपर की तरफ काटेगे तब हम buying opportunity डूने की ठीक है चाड़ो अब क्या हुगा यह 21 यहां हम देखते है 18 जून ठीक है 18 जून को यह यहां पर market थोड़ा से consolidate कर रहा था तो इसके बीच में EMA फसरा था जब कभी ऐसी condition आईगी ना जब EMA की lines जो है price के अंदर move कर रही होगी तो हम वहां पर trade को avoid करें ठीक है हम वह trade नहीं लेंगे बट जैसे 21 जून को हमने क्या देखा कितना sharp move आया है कितना clear देख रहा है कि आप यहां पर कोई भी दिक्कत नहीं है नीचे market खुडा हुआ है कितना easy lease ने clear cut दिया हुआ है कि orange line ने blue line को नीचे के तरफ cut कर दिया है ठीक है दूसरी चीज हम द और आगे कि अगर दो तिम केंडल तो इसमें volume बढ़ा हुआ है correct ठीक है तो देखो मैंने आपको बताया था जब भी orange line blue line को नीचे की तरफ काटेगी तो हम cell position बनाएंगे यहां पर हुआ क्या easy ली देखो कितना sharp move दिया है इसने काटा ठीक है तो पहली candle का हम high or low mark कर लेते ह है यह हाई है और यह हमारा low है ठीक है अब sharp move दिया लगबग इस candle पर तो इसने कटी किया है तो हम यहां ट्रेड नहीं लेंगे यहां पर हमको clear cut देख रहा है और in line नीचे आ चुकी ठीक है तो हम इसके देखो cut तो हमको मिल गया है लेकिन फिर भी हम एक confirmation के लिए क्या करें जब इसका low break हो जाएगा तब trade को execute करेंगे ठीक है तो मैंने यह देखे यहां पर यह candle close हो गई है तो यहां कहीं हमने trade execute किया अपना stop loss लगाए हम candle का high और यह है हमारा stop 1-2 का target यह देखे बहुत ही easily achieve हो गया और यह कुछी देर में achieve हो गया ज्यादा time भी नहीं लगा ठीक ह यह हमने morning time में achieve कर लिया अब हमारे पास पूरा दिन है अच्छा दूसरा आप अपना target कैसे बढ़ा कर सकते हो stop loss तो आपका छोटा ही रहेगा target आपका हमीशा बढ़ा रहेगा ठीक है लेकिन target हमने यहां पर 1-2 लिया है लेकिन क्या हम इससे आगे बढ़ सकते है यस यह नहीं देखिए तो हम market के अगर last तक भी रुपते हैं तब भी हमारा trade यहां कहीं close होगा और हमने कितना ले लिया आज 2.57 ठीक है तो 1-2.57 हमने ले लिया यह बहुत ही अच्छी strategy है आप इसको market में use करके देखो ठीक है और use करने के बाद आप पहले use करो उसके बाद करना उसके बाद ही real market में apply करना ठीक है चलो तो मैं मिलता हूँ आप से अगली वीडियो में अगली strategy के साथ तब तक के लिए bye bye